Hello everyone, class 10th mathematics का चैप्टर नंबर 6 त्रिभुज, प्रश्नावली 6.2। प्रश्न नंबर 1 और 2 पहले ही सॉल्व कर लिए हैं। आज हम प्रश्न नंबर 3 और आगे के जो प्रश्न हैं वह हल करेंगे। प्रश्न नंबर 3, आकृति 6.18 6.18 में यदि एल एम समांतर सी बी है और एल एन समांतर सी डी हो तो सिद्ध कीजिए कि ए एम बटा ए बी किसके बराबर है, ए एन बटा ए डी है। आकृति दी हुई है, इसे हम हल करेंगे। ये हमने आकृति को रफली ड्रॉ कर लिया है। इसमें ए बी सी डी एक आकृति दी हुई है। सबसे पहले हम जो प्रश्न में दिया हुआ है वह लिख लेंगे। दिया है, प्रश्न में दिया है कि L M, L M C D के समांतर है और एल एन, एल एम जो है वह सी बी के समांतर है और एल एन सी डी के समांतर है। एल एन समांतर सी डी के। अब हमें वह लिखना है जो हमें सिद्ध करने को दिया गया है, सिद्ध करना है। इन्हें सिद्ध करने के लिए हम प्रमेय 6.1 और 6.2 का प्रयोग करें हैं, वह मैंने पहले ही करा दिए हैं। सिद्ध करना है ए एम बटा ए डी, ए एम बटा ए डी किसके बराबर है, ए एन बटा ए डी के। ये हमें सिद्ध करना है। उपपत्ति कैसे सिद्ध करेंगे वह हम उपपत्ति में लिखेंगे। चूंकि हमें दिया गया है कि एल एम, सबसे हमें सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है, हमें एल एम सी बी के समांतर दी गई है। सबसे पहले हम इसी से हल करेंगे। चूंकि एल एम किसके समांतर है, सी बी के समांतर है। जब एल एम समांतर सी बी है तो ये एक त्रिभुज बन रहा है, त्रिभुज ए बी सी में, इसलिए त्रिभुज ये त्रिभुज बनना है हमारा ए बी सी में। ए बी सी में क्या लिखेंगे हम? थेल्स के प्रमेय अनुसार या फिर प्रमेय छः दशमलव एक के अनुसार। थेल्स के प्रमेय अनुसार, थेल्स का प्रमेय के अनुसार जब कोई त्रिभुज में किसी एक रेखा के समांतर कोई रेखा खींची जाती है तो वह बाकी दो भुजाओं को समान अनुपात में प्रतिच्छेद करती है। तो त्रिभुज ए बी सी में M L M C B के समांतर है तो ए एम बटा एम बी बराबर किसका होगा? ए एल बटा एल सी। ए एम बटा एम बी का अनुपात बराबर होगा ए एल बटा एल सी के अनुसार। व्युत्क्रम करने पर इस समीकरण को हम उल्टा कर देंगे। यहाँ पर लिखेंगे व्युत्क्रम करने पर। जब हम इसका उल्टा करेंगे तो एम बी बटा ए एम बराबर हो जाएगा एल सी बटा ए एल। अब हमें क्या करना है, दोनों ओर एक जोड़ने पर, दोनों ओर एक जोड़ देंगे। एम बी बटे M plus one L C बटे ए एल प्लस वन, इसका बट्टा एक मान लेंगे, इसका भी बट्टा एक मान लेंगे। नीचे का एल सी एम लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा ए एम कम ए एम, ऊपर आ जाएगा M B plus A M, M B plus A M बटा ए एम। तो इसी प्रकार यहाँ पर हो जाएगा नीचे ए एल कम A L, L C plus A L. M B plus A L क्या है? M B plus A L.
sorry M B plus A M, ये mistakes, M B plus A M क्या है, ए बी, तो यहाँ पर इसकी जगह लिख देंगे हम ए बी बटा ए एम बराबर L C plus A L, L C plus A L क्या है, या फिर A L plus L C क्या है, ए सी। इधर लिखेंगे हम ए सी बटा ए एल। अब फिर दोबारा व्युत्क्रम करने पर, दोबारा व्युत्क्रम करने पर तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए एम बट्टे ए बी बराबर ए एल बटा ए सी। ये आ, इसको हम समीकरण नंबर एक मान लेते हैं। सेकंड कंडीशन हमें क्या दी गई है, एल एन समांतर है सी डी के, चूंकि एल एन समांतर सी डी ये हमें दिया गया है, इसलिए एल एन किसके समांतर है, सी डी या डी सी भुजा के समांतर है, तो त्रिभुज ए डी सी में, इसलिए त्रिभुज ए डी सी में, त्रिभुज ए डी सी में थेल्स के प्रमेय के अनुसार, थेल्स के प्रमेय के अनुसार क्या हो जाएगा, ए एन बटा एन डी, ए एन बटा एन डी किसके बराबर हो जाएगा, ए एल बटा एल सी। इसी प्रकार व्युत्क्रम करने पर यानी उल्टा करने पर एन डी बटा ए एन, एल सी बटा ए एल, दोनों ओर एक जोड़ने पर एन डी प्लस बटे ए एन प्लस वन बराबर एल सी बटा ए एल प्लस वन। इसका बटा एक मान लेंगे, इसका भी एलसीएम लेंगे तो ए एन ऊपर N D plus A N, इधर भी L C plus A L बटा A L. N D plus A N क्या है? N D plus A N या A N plus N D A D, इसकी जगह ए डी रखेंगे और A L plus L C A C. तो यहाँ समीकरण क्या हो जाएगी? N D A D plus A N, A D बटा ए एन बराबर L C plus L C plus A L क्या है? ए सी, ए सी बटा ए एल। दोबारा से व्युत्क्रम करने पर, दोबारा व्युत्क्रम करने पर हम इसे, इस समीकरण को दोबारा से उल्टा लिखेंगे। ए एन बटा ए डी बराबर ए एल बटा ए सी। इसको हम समीकरण नंबर दो मान लेंगे। अब समीकरण एक व दो की तुलना करने पर, समीकरण एक व दो की तुलना करने पर समीकरण एक हमारी क्या आई थी? ए एम बटा ए बी किसके बराबर था? ए एल बटा ए सी के। और यहाँ पर ए एल बटा ए सी किस किसके बराबर है? ए एन बटा ए डी के। इसलिए ए एम बटा ए बी बराबर ए एन बटा ए डी। जब दोनों ए एल बटा ए सी के बराबर है तो ए एल बटा ए सी से ए एल बटा ए सी कट जाएगा, तो इधर क्या बचा? ए एम, समीकरण एक से ए एम बटा ए बी, ए एम बटा ए बी बराबर ए एन बटा ए डी।
यही हमें सिद्ध करना था। देखिए हमने जो शुरू में लिखा था सिद्ध करना है ए एम बटा ए डी बराबर ए एन बटा ए डी, यहाँ पर लिख देंगे यही सिद्ध करना था। सिद्ध करना था, हैंस प्रूफ। ये प्रश्न नंबर चार, आकृति छः दशमलव एक नौ में डी ई समांतर ए सी और डी एफ समांतर ए ई है। सिद्ध कीजिए कि बी एफ बटा एफ ई बराबर है बी ई बटे ई सी के। सेम वही क्वेश्चन है प्रश्न नंबर तीन की तरह। इसमें आकृति दी हुई है छः दशमलव एक नौ, इसे पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये त्रिभुज दिया हुआ है ए बी और सी, एक रेखा यहाँ पर दी हुई है ए ई, ई डी एफ। सबसे पहले क्या लिखेंगे इसे हल करने के लिए, दिया है जो प्रश्न में दिया है सेम उसी तरीके से जिसे प्रश्न नंबर तीन किया था इसी प्रकार इसे भी करेंगे। सबसे पहले जो प्रश्न में दिया है वह लिख लेंगे। दिया है डी ई समांतर है ए सी के, डी ई ये रेखा समांतर है ए सी के। और डी एफ समांतर है ए ई के, डी एफ समांतर है ए ई के। ये प्रश्न में हमें दिया हुआ है। अब लिखेंगे जो हमें सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है कि बी एफ बटा एफ एफ ई बराबर बी ई बटा ई सी, ये हमें सिद्ध करना है।
उपपत्ति। कैसे लिखेंगे? चूंकि डी ई समांतर है ए सी के, इसलिए जब डी ई ए सी के समांतर है तो त्रिभुज हमारा कौन सा बन गया? त्रिभुज ए बी सी में ए सी की रेखा के समांतर है डी ई। हम इस त्रिभुज में देखेंगे ए बी सी में, इसलिए त्रिभुज ए बी सी में थेल्स के प्रमेय से या फिर प्रमेय छः दशमलव एक के अनुसार, प्रमेय छः दशमलव एक के अनुसार, प्रमेय छः दशमलव एक के अनुसार बी डी बटा डी ए किसके बराबर होगा? बी ई बटा ई सी के। बी डी बटा डी ए बराबर बी ई बटा ई सी। इसको हम समीकरण नंबर एक मान लेंगे। इसमें हमें सिद्ध करना था बी ई बटा ई सी, ये हमारा आ गया, इसलिए हमें इसमें व्युत्क्रम करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बी ई बटा ई सी। इसी प्रकार इसी प्रकार अब क्या दिया हुआ है दूसरी कंडीशन, डी एफ समांतर है ए ई के, डी एफ समांतर है ए ई के, ये दूसरी कंडीशन दी हुई है। जब डी एफ समांतर है ए ई के तो अब त्रिभुज कौन सा बना? त्रिभुज ए बी ई में, इसलिए त्रिभुज ए बी ई में थेल्स के प्रमेय अनुसार या प्रमेय एक दशमलव एक के अनुसार, थेल्स के प्रमेय अनुसार त्रिभुज ए बी डी में डी एफ ए ई के समांतर है, इसलिए बी डी बटा डी ए बराबर क्या हो जाएगा? बी एफ बटा एफ सी।
बी डी बटा डी ए बराबर बी एफ बटा एफ सी। इसे हम समीकरण नंबर दो मान लेंगे। दोनों समीकरण की तुलना करने पर समीकरण एक व दो की तुलना करने पर जब हम दोनों समीकरण की तुलना करेंगे तो क्या बी डी बटा डी ए के बराबर क्या आया समीकरण एक में, बी ई बटा ई सी, और दूसरी समीकरण में बी डी बटा डी ए के बराबर क्या आया, बी एफ बटा ई सी। तो जब ये दोनों बी डी बटा डी ए के बराबर हैं तो ये आपस में भी बराबर होंगे। यहाँ पर लिख देंगे बी ई बटा ई सी बराबर बी एफ बटा एफ सी, बी एफ बटा एफ सी। यही हमें सिद्ध करना था, ये आंसर आ गया। यहाँ पर लिख देंगे यही सिद्ध करना था।